देखो आप जो इसा हुआ है वो इसा होना रही चाहिए आगे बताए दे रहें समझे यार धीरे बोला करो थोड़ा धीरे नहीं बोल पाएंगे हम तो ठीक है चिलाओ फिर पूरे महले में बताओ कि हाँ लाई हो रही इनके आज हाँ तो वो तो बताएंगे ही और पता भी चल पे बैठी महिला अचानक से गिर जाती है इनको पता ही नहीं चलता है तो का मैं पीछे आखी लगी जो पता चल जाएगा पीछे आखी नहीं लगी तो धक्का तो लगा होगा हलका तो लगा होगा दिमाग है कि भूसा है लेकिन किसी को क्या परक पड़ता है गिर रही तो ग इंडिच जी पैडिल मारते चुटिया हिलाते हैं तुम लोगों के ना हम इतनी तेज कंटाफ मारेंगे तुस्मा गाल में छेध हो जाएगा मोध कंटाफ खीच के तो यहां मार पीट हो रही या मार पीठ हो या नाच गाना हुए आप से क्या मतलब है अरे हम मकान मालिक हैं भाई मकान मालिक है तो का करें आर्टी उता रहें हम तो खाली धनिया लेने आये थे तो धनिया लेने आये थे तो मुझ का है बना रहे है पागलो जैसा नहीं है दनिया अज़िया तो आप का है बता रहा है भाभी जी बताएंगे धनिया हाई की नहीं है लेकिन आपको बात करने की तमीज नहीं है ए इधर देखो खाना तुम बनाते हो काहे कल बनाया रही था चाय बनाई थी मतलब यहां मरमर गिस गिस खाना बनाए हम क्रेडिट लेओ तुम अरे यार धीरे बोला को रहो यार तुमारी आवाज हमको बहुत चुबने लगती है आज कल बहुत चुब रही तुमको हमाई आवाज है हाँ चुब रही तुमाई आवाज हाँ तो मार देगा घंटाब कीचके बाभी जी भी फुल पॉबम में हैं अरे राम अभी बेजटी करके भेजा था लेकिन कुछ लोग इतने घटिया किसम के होते हैं कि क्या बताएं हम क्या है अब अरे हम खाली वैटे थे तो सोचए किराई लई लई ले जाके किराज़ा इन ले जाके आप कितनी तारीक है एक तारीक हो गई है तो आप 26 लेकिन सिलेंडर वाला आया है ना तो पैसे मांग रहा हम सोचे यहीं स्लैक के दैदें यहीं स्लैक के दैदें सरम भी नहीं आती बोलते हुए मतलब अगर हम किराया नहीं देंगे तो आप के हाँ सिलेंडर नहीं आएगा नहीं आप के हाँ चूला जलेगा नहीं खाना बनेगा ऐसा नहीं है चूला का है नहीं जलेगा सांत रहिए आप मतलब आप इतने घटिया किसम के इंसान हैं को यह आदत आप की इतनी घटिया लगती है कि अगर सबजी लेनी है तो किराया लईके दै दें पच्चों की फीस भरनी है किराया लईके भरवा लें जूता सिलवाना है किराया लईके सिलवा लें मतलब अपने जीवन या अपन का कोई भी काम करवाना होगा तो किराया लईक करवा लें सरम भी नहीं आती है आप से ज़्यादा घटिया आदमी हमने देखा नहीं हम आपको बताए दे रहें कि क्या है अब लेंगवेज भाई सहाब आपकी बहुत गंदी है सुधार ये इसको थोड़ा कि मम्मी ये हमाई खोपडी दिवाल में लडाय दे रहें तुम भी लगाते हो खोपडी ठीक मम्मी पस तुम लोग यही करो अब मतलब हम क्या बताएं यार इधर तुम आए पापा से परेशान उदर मकान मालिक से परेशान इधर तुम लोग परेशान करते हो मम्मी यह मम्मी वो यार मम्मी मम्मी मर जा मम्मी अरे यार हम तुमको कितनी बार बताएं इतना ज्यादा चिलाती हो इग के आब हम चिलाएंगो नहीं खोबड़ी फोडएंगे ओफोखोबडी फोखोबडी रुको अभी तुमाही क्वाइश पूरी करते कहां रुको को कि अब हम तेलेने आय थे आह झाल